Hello friends, welcome to Xmart Study 2.0 YouTube channel. साथियों, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का पेपर चल रहा है और हर एक शिफ्ट में आपको 50 जीके जीएस के क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। आज इस क्लास में इतिहास और स्टैटिक जीके के टोटल 100 क्वेश्चन आपको करवाएंगे। पूरे 100 प्रश्न इस क्लास में आज आपको करवाने वाले हैं और यकीन मानिए दोस्तों, ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें इस क्लास से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस आपको आपके पेपर में देखने को मिलेंगे, तो बिना स्किप किए हुए शुरू से अंत तक आपको देख लेना है, क्योंकि ये क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे हैं जो कि आपको आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है, क्लास को एक लाइक कर दीजिए। क्लास अगर पसंद आए तो अपने सभी मित्रों तक जरूर शेयर करिएगा और आप में से कोई भी साथी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, इससे आपको सारे क्लासेस की नोटिफिकेशन आएगी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चंस। साथियों, ये क्लास बिल्कुल सुपर फास्ट रहने वाली है। तो देखिए क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है? तो आध शिव की। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए, भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता विश्वविद्यालय, मद्रास विश्वविद्यालय और बम्बई बम्बई विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए, भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास और बम्बई की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। आगे देखिएगा, स्मिथ ने अकबर के किस अभियान को ऐतिहासिक दूरगामी अभियान कहा है? तो याद रखना, स्मिथ ने अकबर के किस अभियान को, तो साथियों गुजरात अभियान को, याद रखना गुजरात अभियान को क्या कहा है? तो ऐतिहासिक दूरगामी अभियान। अगला क्वेश्चन है, अकबर के संरक्षक बैरम खां का पतन कब हुआ था? यानी अकबर के संरक्षक जो थे बैरम खां, इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो देखिए राइट होगा ऑप्शन नंबर सी 1560 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके समय में बौद्ध धर्म स्पष्टता दो स्वतंत्र संप्रदायों में हीनयान एवं महायान में विभाजित हुआ? तो देखिए कौन से शासक के समय में, तो याद रखिएगा साथियों कुषाण शासक कनिष्क के समय में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी कृति रविंद्रनाथ टैगोर की नहीं है? यानी इनमें से कौन सी रचना है जो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा रचित नहीं है? चलिए ध्यान से देखिएगा, चित्रा उपन्यास के लेखक भी रविंद्रनाथ टैगोर हैं, द कोर्ट डांसर के भी रविंद्रनाथ टैगोर हैं और चित्रांगदा इसके भी जो है रविंद्रनाथ टैगोर ही हैं। लेकिन कपाल कुंडल जो है ना साथियों, ये बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा रचित उपन्यास है। तो यहाँ आपका करेक्ट हो जाएगा option number B Kapal Kundal. Next है, तैमूर लंग के आक्रमण के बाद गंगा की घाटी में स्थापित होने वाला राज्य कौन सा था? देखिए तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था तेरह सौ अंठानबे ईस्वी में, ठीक है, और उसके बाद गंगा की घाटी में स्थापित होने वाला राज्य कौन सा था? याद रखिएगा साथियों जौनपुर। करेक्ट आएगा option number A. Malik Kafur को हजार दिनारी कहा गया है क्यों?
काफी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, मलिक काफूर को हजार दिनारी कहा गया है क्योंकि उसे एक हजार दिनार में खरीदा गया था। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वह निर्णायक युद्ध कौन सा था जिसमें अंग्रेजों ने डचों को हरा दिया, जिस कारण डचों की भारत में चुनौती खत्म हो गई थी? तो याद रखिएगा साथियों, बेदरा का युद्ध जो कि सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में लड़ा गया था अंग्रेजों और डचों के बीच। इस युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को हरा दिया था। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित की थी? तो ध्यान से देखिएगा, महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था को किसने स्थापित किया था? तो वासुदेव बलवंत फड़के ने। करेक्ट आएगा option number C. Next question है, अशोक के काल में कौन सी लिपि दक्षिण भारत में प्रवर्तित हुई थी? तो ध्यान से देखिए, अशोक के काल में कौन सी लिपि है जो दक्षिण भारत में प्रवर्तित हुई थी? तो साथियों याद रखिएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्राह्मी लिपि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अकबर को जिल ए इलाही एवं फर ए इज्दी कहा था? देखिए, जिल ए इलाही का अर्थ है खुदा की परछाई और फर ए इज्दी का अर्थ होता है खुदा से निकलने वाली रोशनी कहा था। तो याद रखिएगा अबुल फजल ने। Option number A right answer हो जाएगा। आधुनिक युग का मनु किसे कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों याद रखिएगा बी आर अंबेडकर को, ऑप्शन नंबर बी। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? देखिए, अगस्त 1942 में गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की थी। उस समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो देखिएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा साथियों, बिल्कुल आपको याद रखना है चर्चिल, यानी विंस्टन चर्चिल। आगे देखिए, भारत में निम्नलिखित वायसरायों में से किसके काल में Indian penal code, civil procedure code और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो है वो पारित किए गए थे? तो देखिए करेक्ट हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग के समय में, ऑप्शन नंबर सी। शेर ए पंजाब किसका उपनाम है? तो ध्यान से देखिए, शेर ए पंजाब ये किसका उपनाम है? तो करेक्ट हो जाएगा option number B, Lala Lajpat Rai का। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो देखिए शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी पूछा है जो कि रायगढ़ में थी साथियों, याद रखिए option number B Raigarh. Vikramshila केंद्र के संस्थापक का नाम क्या है? तो ये तो देखिए विक्रमशिला शिक्षा केंद्र या विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो याद रखिएगा Dharmapala, option number B. Next question है, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का सर्वग्राह्य नाम क्या है? तो साथियों भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का सर्वग्राह्य नाम पूछा है, जो कि यह मोला मिंटो सुधार या तो मार्ले मिंटो सुधार इसको बोल सकते हैं। आगे देखिए, किसने कहा है कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ? तो साथियों इस कथन को कहा था ग्रांट डफ ने, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने किस नदी के किनारे हर्षवर्धन को परास्त किया था? तो याद रखिएगा नर्मदा नदी के किनारे पर, option number C. Mahatma Gandhi दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? तो देखिए महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत 1915 में लौटे थे साथियों, है ना। देखिए 9 जनवरी 1915 को, इसीलिए प्रत्येक वर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। और अगर आपसे पूछे महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका कब गए थे, तो अठारह सौ तिरानबे में। और अगर आपसे पूछे लगभग कितने वर्षों के बाद गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत आए थे, तो लगभग 21 वर्षों के बाद, याद रखना। आगे देखिएगा, फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दारुल सफा क्या था? तो देखिए फिरोज शाह तुगलक ने इसको स्थापित किया था दारुल सफा, और ये क्या था? तो तीर्थयात्रियों के लिए एक अतिथि गृह, option number D right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने कहा था अच्छा शासन स्वशासन का स्थापन नहीं है? तो साथियों इस कथन को कहा था स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने, जिन्होंने 1875 ईस्वी में आर्य समाज की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, चार धातुओं से जैसे कि सोना, चांदी, तांबा और सीसा के सम्मिश्रण से बनने वाले सिक्कों को क्या कहा जाता था? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कारसापन। बारहवीं सदी के राष्ट्रकूट काल के पांच शिलालेख किस राज्य में मिले हैं? तो बारहवीं सदी के राष्ट्रकूट वंश के पांच शिलालेख किस राज्य से प्राप्त हुए हैं? तो याद रखिएगा कर्नाटक से, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, पैमानों की खोज में यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तोल से परिचित थे, यह खोज कहाँ हुई थी? तो साथियों याद रखिएगा जो सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह स्थल था लोथल से, लोथल जो कि भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? तो देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता किसे माना जाता है? तो राजा राममोहन राय को। वर्ष 1919 में पंजाब में हुए क्रूर अत्याचारों के विरोध स्वरूप ब्रिटिश सरकार से प्राप्त सर की उपाधि किसने लौटा दी थी? तो याद रखिएगा सर की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर ने। Option number C correct answer हो जाएगा। आप सभी साथियों को यहाँ याद रखना है। सर की उपाधि, नाइटहुड की उपाधि इन्होंने लौटा दी थी, याद रखना। और गांधी जी ने केसर हिंद की उपाधि लौटा दी थी। अगला क्वेश्चन है, विचित्र चित्त मत विलास आदि उपाधि धारण करने वाला पहला पल्लव शासक कौन था? तो देखिए करेक्ट होगा महेंद्र वर्मन द्वितीय, option number B. Next question है, महाभारत का भारत बेनवा नाम से तमिल में किसने अनुवाद किया था? तो साथियों भारत महाभारत का भारत बेनवा के नाम से तमिल में किसने अनुवाद किया था? तो याद रखिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा पेरुंदेव नगर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिताक्षरा किसकी विषय वस्तु है? तो देखिए मिताक्षरा के लेखक है विज्ञानेश्वर, ठीक है। और मिताक्षरा ये किसकी विषय वस्तु है? तो हिंदू पारिवारिक विधि संहिता की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो देखिएगा चरक संहिता नामक पुस्तक जो है ये किस विषय से? तो चिकित्सा से संबंधित है, याद रखिएगा option number C right answer हो जाएगा। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है?
तो देखिए कौटिल्य के द्वारा रचित अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो राजनीतिक नीतियों पर, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, जो चित्रकला के शत्रु हैं मैं उनका शत्रु हूं, किस मुगल शासक ने कहा था? तो देखिए जो चित्रकला के शत्रु हैं मैं उनका शत्रु हूं, यह किस मुगल शासक ने कहा था? तो साथियों जहांगीर ने। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। त्रिपक्षीय संघर्ष की पहल किसने की थी? तो ध्यान से देखिएगा साथियों, त्रिपक्षीय संघर्ष की पहल किसने की थी? तो वत्सराज ने। राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए वत्सराज। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? तो देखिए यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सुभद्र। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं? तो देखिए ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त हैं? तो साथियों याद रखना 1028। अगला है, बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? देखिए बारदोली सत्याग्रह 1928 में हुआ था और इसका नेतृत्व किसने किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा वल्लभ भाई पटेल ने, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? तो देखिए हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए दिल्ली में। अगला है, दिलवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? तो साथियों दिलवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण करवाया था चालुक्यों ने या सोलंकियों ने, option number C correct answer हो जाएगा। अगला है, वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे? तो देखिए करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर डी विट्ठल भाई पटेल। वह स्रोत या वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है, तो देखिए राइट आंसर होगा साथियों इंडिका। इंडिका की रचना किसने की थी? तो मेगास्थनीज ने, याद रखना। सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? तो साथियों देखिए सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? तो option number B Guru Gobind Singh, जो कि सिखों के 10वें नंबर के गुरु थे और अंतिम गुरु थे। आगे देखिए इस्लामी रहस्यवादी आंदोलन को क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा इस्लामी रहस्यवादी आंदोलन को सूफी आंदोलन के नाम से जाना जाता है। अगला है 1925 में सरकार द्वारा गठित भारतीय आर्थिक जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो साथियों 1925 में सरकार द्वारा गठित भारतीय आर्थिक जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिएगा M Visvesvaraya, option number D यहाँ करेक्ट हो जाएगा। दीवान ए वजीरात ए कुल नामक नए पद की स्थापना किसने की थी? तो देखिए दीवान ए वजीरात ए कुल नामक नए पद की स्थापना किसने की थी? तो मुगल शासक अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंजोर का बृहदेश्वर या राजराजेश्वर मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो देखिए करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए शिव जी को। अनवार ए सुहेली ग्रंथ किसका अनुवाद है? तो देखिए अनवार ए सुहेली ग्रंथ जो है साथियों ये पंचतंत्र का अनुवाद है। पंचतंत्र के लेखक कौन है? तो याद रखिएगा सभी विष्णु शर्मा, ठीक है, ये पूछा जाता है तो विष्णु शर्मा आपको याद रखना है। आगे देखिए श्रीमती एनी बेसेंट कांग्रेस की अध्यक्ष कब निर्वाचित हुई थी? तो देखिएगा श्रीमती एनी बेसेंट कांग्रेस की अध्यक्ष कब निर्वाचित हुई थी? तो कलकत्ता अधिवेशन 1917 में, ऑप्शन नंबर ए।
अगला है, अलबरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? तो अलबरूनी किसके शासनकाल में एक इतिहासकार था? याद रखिएगा साथियों, महमूद गजनवी के समय में। आगे देखिए, भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा, भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता चार्ल्स ग्रांट को कहा जाता है। राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजित किया था वे कौन थे? तो औरंगजेब ने कौन से दक्षिण के दो राज्यों को जीता था? तो याद रखिएगा, बीजापुर एवं गोलकुंडा को, ऑप्शन नंबर सी। दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था? तो देखिए, दिल्ली के वो कौन से सुल्तान थे जिन्होंने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था? तो साथियों फिरोज शाह तुगलक ने, ऑप्शन नंबर बी। दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इल्तुतमिश ने किससे शेख उल इस्लाम की उपाधि दी थी? तो देखिए राइट आंसर होगा शेख बहाउद्दीन जकारिया को, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, अकबर द्वारा बनवाए गए उपासना भवन या पूजा गृह का क्या नाम था? तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर सी, इबादत खाना। सेन वंश का संस्थापक कौन था? तो देखिए सेन वंश का संस्थापक कौन था? याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए राइट है, सामंत सेन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? तो देखिएगा साथियों करेक्ट होगा धनानंद, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, जनरल माइको डायर की हत्या किसने की थी? तो याद रखिए उधम सिंह ने। देखिए जनरल माइको डायर वही थे जिन्होंने जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया था। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1916 में गठित अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की थी? तो देखिए यहाँ आपका करेक्ट हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। हर्षवर्धन के आग्रह राजवर्धन द्वितीय की हत्या किसने की थी? तो हर्षवर्धन के आग्रह राजवर्धन द्वितीय की हत्या किसने की थी? तो याद रखिएगा गौड़ नरेश शशांक ने, option number B right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, अकबरनामा किसने लिखा है? तो देखिए अकबरनामा के लेखक कौन है? तो करेक्ट होगा option number D Abul Fazl. अगला क्वेश्चन है, मैंने अपना राज्य अपनी प्यारी बेगम के हाथों में एक प्यारा शराब, देखिए एक प्याला शराब और एक प्याला शोरबे के लिए बेच दिया, यह उक्ति किसने किसकी है, यानी इस कथन को किसने कहा था? तो मुगल शासक जहांगीर ने, ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है, गोदान और गबन दोनों एक ही लेखक की रचनाएं हैं, उनका नाम क्या है? तो देखिए गोदान और गबन दोनों एक ही लेखक की रचनाएं हैं, उनका नाम क्या है साथियों? तो याद रखिएगा Munshi Premchand, option number B. Next है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक अधिकार अंतिम रूप से किस एक्ट के तहत समाप्त किया गया? तो देखिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक अधिकार जो है अंतिम रूप से किस एक्ट के तहत समाप्त किया गया था? तो 1833 का चार्टर एक्ट। अगला है, अठवन का क्या मतलब है? तो देखिए अठवन का क्या मतलब था? तो याद रखिएगा भू राजस्व विभाग, ऑप्शन नंबर ए।
1815 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसने कलकत्ता में आत्मीय सभा की स्थापना की थी? तो आत्मीय सभा की स्थापना ये राममोहन, राजा राममोहन राय जी ने ही की थी, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन के जन्मदाता कौन थे? तो देखिए भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन के जन्मदाता कौन थे साथियों? एम एन जोशी, याद रखना, ऑप्शन नंबर सी। देखिए किसने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था? तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर होगा सरोजिनी नायडू ने, ऑप्शन नंबर ए। पाली ग्रंथ में गांव के मुखिया को क्या कहा जाता था? देखिए पाली ग्रंथ में गांव के मुखिया को क्या कहा गया है? तो साथियों भोजन या ग्राम भोजक, याद रखना। प्राचीन काल में कलिंग का महान शासक कौन था? तो यहाँ आपका राइट आंसर होगा Kharavela, option number C. Delhi सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी साथियों? तो देखिए दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी साथियों Farsi, option number B. Next question है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर कौन था? तो देखिएगा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर कौन था? तो Thomas Smith, option number A right answer है। विजयनगर के किस शासक ने विवाह कर जैसे अलोकप्रिय करों को समाप्त किया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों कृष्णदेव राय ने, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? यानी इनमें से सबसे प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? तो करेक्ट आएगा मौर्य, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, सिंधु घाटी सभ्यता मानी जाती है किसके लिए? तो देखिए सिंधु घाटी सभ्यता जो है साथियों अपने नगर नियोजन के लिए मानी जाती है या जानी जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया करता था? तो ध्यान से देखिएगा, हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभाएं कहाँ पर क्या करता था? तो याद रखिएगा करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर बी प्रयागराज में। अगला क्वेश्चन है, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया? यानी वह शासक कौन थे जिसने सबसे पहले पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाई थी? तो देखिए उदयन करेक्ट आंसर होगा option number C. Next question है, वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह व्याख्या की गई है किसके द्वारा? तो इसको किसने कहा था कि वेदों में संपूर्ण सच्चाई है? तो याद रखिएगा option number B Swami Dayanand Saraswati ji ने। इन्होंने यह नारा भी दिया था कि वेदों की ओर लौटो। अगला क्वेश्चन है, शारदामणि कौन थी? तो देखिए शारदामणि रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी साथियों, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार हैं? यानी इनमें से कौन से सिख गुरु हैं जिनकी, जिनका वध जो है औरंगजेब ने करवाया था? तो Guru Tegh Bahadur, option number B. Next है, महाजन पद काल में श्रेणियों के संचालक को क्या कहा जाता था? तो देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर ए श्रेष्ठिन। अगला क्वेश्चन है, किस वेद में सभा को नरिष्ठ अर्थात सामूहिक वाद विवाद का अनुल्लंघनी कहा गया है? तो देखिए करेक्ट होगा अथर्ववेद में, ऑप्शन नंबर डी राइट है।
अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या कर किसने शुंग वंश की स्थापना एक सौ पचासी ईसा पूर्व में की थी? तो करेक्ट होगा option number A Pushyamitra Shunga ने। नेक्स्ट है, आर्य भारत में संभवतः आए थे कहाँ से? तो देखिए आर्य लोग जो थे साथियों ये भारत में संभवतः कहाँ से आए थे? तो याद रखिएगा मध्य एशिया से। राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी। पल्लवों के एकाश्मीय रथ मिलने का स्थान क्या है? यानी पल्लव शासकों का एकाश्मीय रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो देखिए राइट होगा ऑप्शन नंबर सी महाबलीपुरम से। नेक्स्ट है, काशी के किस प्रसिद्ध विद्वान ने शिवाजी का राजाभिषेक करवाया था? तो देखिए काशी के किस प्रसिद्ध विद्वान ने शिवाजी का राजाभिषेक करवाया था? तो राइट होगा साथियों option number A Shri Vishweshwar ji Ganga Bhatt ने। अगला है, पाली ग्रंथ में गांव के मुखिया को क्या कहा गया है? तो देखिए अभी मैंने आपको बताया साथियों, पाली ग्रंथ में गांव के मुखिया को भोजन या ग्राम भोजक कहा गया है। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। अगला है, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो याद रखिएगा खान बहादुर, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा। देशबंधु की उपाधि किनको दी गई थी? तो देखिए देशबंधु किनको कहा जाता था, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। बिल्कुल सरल क्वेश्चन है और मुझे इसका आंसर आप लोगों से जानना है, तो सभी लोग कमेंट कर दीजिए कि देशबंधु की उपाधि किसे दी गई थी। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? तो देखिएगा राइट आंसर होगा साथियों option number D Mubarak Shah Khilji ने। अगला है, किसने शासक बनने के उपलक्ष्य में अपना उपनाम अबुल मजाहिद रखा था? तो देखिए यहाँ आपका करेक्ट होगा मोहम्मद बिन तुगलक ने। नेक्स्ट है, जैन साहित्य का संकलन किस भाषा व लिपि में है? तो देखिए जैन साहित्य का संकलन किस भाषा व लिपि में किया गया है? तो साथियों राइट होगा ऑप्शन नंबर बी प्राकृत भाषा व अर्धमागधी लिपि में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बने उनका जन्म कहाँ हुआ था? तो आदि शंकर जो कि बाद में शंकराचार्य बने थे उनका जन्म हुआ था केरल में। तो साथियों राइट आएगा ऑप्शन नंबर डी। भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो याद रखिएगा भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो 1906 में। किसने की थी? तो सलीमुल्लाह खां और आगा खां ने। अगला क्वेश्चन है, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? तो देखिए यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मोहम्मद गौरी के, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। कन्नौज किस प्रदेश में स्थित है? तो साथियों कन्नौज कहाँ स्थित है? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर ए उत्तर प्रदेश में। आगे देखिए अटाला मस्जिद कहाँ स्थित है? तो ध्यान से देखिएगा अटाला मस्जिद ये कहाँ स्थित है साथियों? तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए जौनपुर में। नेक्स्ट है, गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह के रचयिता निम्नलिखित में से कौन है? तो देखिए गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह के रचयिता निम्नलिखित में से कौन है? तो राइट आएगा option number C Sarojini Naidu, जो कि भारत के प्रथम महिला राज्यपाल बनी थी उत्तर प्रदेश की और पूरे भारत की भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदुसार ने, देखिए बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? तो साथियों राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तक्षशिला, याद रखिएगा। तो आज की इस क्लास में पूरे 100 क्वेश्चंस आपको करा दिए साथियों। आपको आज का क्लास कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताना।
क्लास को एक लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर करना। आप में से कोई भी साथी अगर पहली बार आए थे चैनल में, आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो साथियों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। और हाँ, इस बार दिल्ली पुलिस में झंडे गाड़ देना है। चैनल के अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट मैराथन क्लासेस मैंने करवाए हैं, सभी को देख कर जाना और इस बार एक वर्दी अपने सीने पर सजा लेना। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें साथियों, बिल्कुल खुश रहें। जय हिंद सभी को, वंदे मातरम।